प्यारे बच्छो नमस्कार आज हम नोवीक अक्ष्या के गणित की परशनावली एक दस्मलो तीन के परशनों को हल करेंगी इसमें फर्स्ट क्यूस्तन है नमलिक्त भिनों को दस्मलो के रूप में लिखना है और बताई एक दस्मलों परशनो का दोई टाइप कहा है असांत आवरती असांत दसमलों पर सारव होता है जो कुछ डिजिट्स के बाद समापत हो जाए जैसे दसमलों दो पांच है यहाँ पर दो डिजिट्स के बाद समापत हो जाए असांत आवरती जो बार-बार रिपीट होता जाए जैसे दसंबलो 3, 3, 3, 3, ऐसे बार-बार रिपीट होता जाए, वो असानता विड़ती होता है, तो यह यह में बताना है, पहले इनको दसंबलो के रूप में लिखेंगे, फिर यह टाइप बता देंगे, उनकी, तो फर्स्ट कृस्टन बिल्कुली असान है, फर्स्ट कृस्ट का फर्स्ट पार्ट देखे, 37 वटे 100, इसको लिखेंगे, 0 दसंबलो 3, 6, देखें, दो अंकों के बाद यह दसंबलो परशार समापत हो गया, इसलिए, यह किस वरकार का है, यह 7 दसंबलो परशार, अब सेकिंड पार्ट देखे, सेकिंड पार्ट है, एक वटे 11, अब इसमें में संख्या एक को 11 से भाग देना है, तो यहाँ पर हम दसंबलो परशार लगाएंगे, और यह देख रहे हैं कि दसंबलो परशार लगाएंगे, फिर एक 0 लगाने के बाद भी यहाँ पर कम रहे गया, तो एक 0 लगाने पड़ेगी, ग्यारम निमे 99, एक बचिया, फिर 0 लगाएंगे, बात बढ़ी नहीं है, एक 0 लगाने पड़ेगी, ग्यारम निम 99, फिर 6 एक बचिया, फिर 0 लगाएंगे, 0 उतार रहेंगे, ग्यारम निम 99, फिर 6 एक बचिया, यह 6 रिपीट होता जाएगा, तो यह बाग खुल भी कहा है, रिपीट होता जाएगा, तो हम एक बच्टे 11 को लिखेंगे, 0.09, 0.09, 0.09, एंड सो ओन, यह 0.09 कहा है, रिपीट होता जाएगा, इसलिए दसमलो पर सार कैसा है, अब इसका थर्ड पार्ट देखी, च्यार सही एक वटे 8, इसको लिखेंगे, 4.8, 32 और रेक, 33 वटे 8, अब हमें 33 को 8 से भाग देना होगा, 33 को 8 से भाग देंगे, तो 8, चोके, 32, एक शेश बचिया, दसमलो पर लगा की, और 0 लगाएंगे, 4, 8, 1, 8, 6, 2, फिर 0 लगा की, 0 तार देजी, 8, 2, 16, फिर 6, 4, फिर 0 लगा की, 0 तार देजी, 8, 5, 4, अब देखिए, 1, 2, 3, दसमलो के बाद, 3, 0, अब देखिए, दसमलो के बाद, 3, 0 अब लगा दीजी, तो यहाँ से, 4 से एक वोटे 8 पराबर क्या गया, 4 दसमलो, 1, 2, 5, 6, 0 अब देखिए, यह खत्म हो जाएगा, इसलिए, दसमलो पर साथ 7 है, फोर्थ पार्ट देखिए, तीन उटे 13, अब यहाँ मैं 3 को 13 से भाग देड़ना होगा, इसे दसमलो के रूप में लिखने के लिए, तीन को मैं 13 से भाग देता हूँ, तो दसमलो लगा के 0 लगाएंगी, तो 13, 2, 27, अब देखिए, यहाँ पर सेश क्या है, रिपीट हो गया, क्योंकि 3 से चले थे, 3 ही दोबार आ गया, अब देखिए, आगे 0 लगा के 0 उतारते जाएंगे, तो यह चीज क्या है, बार बार रिपीट होती जाएगी, तो यह रिपीट होती जाएगी, तो हम लिखेंगे, कि 3 वटे 13 अबराबर, 0 दसमलो, 2, 3, 0, 7, 6, 9, और इसके उपर बार लगा देंगे, तो यह चीज क्या है, बार बार रिपीट होती जाएगी, जब रिपीट होती जाएगी, तो इसका दसमलो परसार कैसा होगा, आसांते आवर्थी, आवर्थी होगा, अब इसी तरह से, आपने 2 वटे 11 का करना है, आगे फिफ्ट पार्ट है, दो वटे 11, यहां 2 को हमें 11 से भाग दिरना है, 11 एकम 11, अब देखिए, यह 2 रिपीट होगा, तो इसका मतलब आगे, बाग खुल भी क्या रिपीट होता जाएगा, एक दो तीन च्यार, एक दो तीन च्यार, तो दो वटे 11 का जो दसम्दो पर सार होगा, वो 0,18, 18, and so on, यह 18 लिखकी इसके उपर बार लगा सकते हैं, तो इसका जो दसम्दो पर सार होगा, वो कैसा होगा, असान थे, आविरती होगा, आग इसका शिक्स्त पार्ट देहिए, 339 ओटे 400, तो इसे मैं लिख सकता हूँ, 339 ओटे 400, 339 को च्यार से भाग देले, 38, 32, फिर 9 उतरेगा, 4 दूनी 8, 1, 4 दूनी 8, 2, 4 पांजे 20, एक और दो अंकों के बाद दसम्दो, तो यह आजाएगा, जब इतना इतना भाग करेंगे, 339 को च्यार से तो 82, 25, वोटे में 100, वोटे में 100 अटाएगे, तो 0, 8, 22, 25 आजाएगा, तो यह जो तसम्दो पर सार देखिए, 4 डिजिट के बाद, बिसमापत हो गया, तो तसम्दो पर सार कैसा है, सानते हैं, अब सेकंड क्यूस्टन देखिए, आप जानते हैं कि एक ओटे साथ बरावर 0, 4, 2, 8, 5, 7 बार है, वास्तों में लंबा भाग दिये विन्या, क्या आप यह बता सकते हैं कि 2 ओटे साथ, 3 ओटे साथ, 4 ओटे साथ, 5 ओटे साथ, 6 ओटे साथ के दसम्दो पर सार क्या है, यह ति हाँ तो कैसे, तो यहां देखिए, कि हमें एक ओटे साथ का दसम्दो पर सार, जैसे यह याद भी होती हैं, तो कहता है कि इनका दसम्दो पर सार आपने भाग दिये विना बताना है कि यह कैसा होगा, जब एक ओटे साथ का दसम्दो पर सार असांत आवरती है, तो दो ओटे साथ, तीन ओटे साथ, चार ओटे साथ, पांस ओटे साथ, और शै ओटे साथ का दसम्दो पर सार भी क्या होगा, असांत आवरती होगा, तो यहां 2 वोटे साथ, 3 वोटे साथ, 4 वोटे साथ, 5 वोटे साथ, और 6 वोटे साथ का दस्मला परसार कैसा होगा, ऐसानते आविड़ती होगा, और अब 2 वोटे साथ का में बिना भाग दिये ही कैलकुलेट करना किसके वराबर होगा, तो दो वोटे साथ को में लिख सकता है, दो गुणा एक वोटे साथ है, दो गुणा एक वोटे साथ का क्या है, जीर दर्शमनलो, एक च्यार दो आठ पांच साथ बार है, अब इसे सिंपली दो से गुणा करतेजिए, दो साथ चाओदा, आसी लेक, दो पंजदास और ग्यारा, फिर आसी लेक, दो आठ शोड़ और एक साथ एक वोटे साथ का दसमलो पर सार बता सकते हैं, और ये इसकी टाइप मैंने उपर सभी की इकठी बताई दी हैं, इसी तरह से हम तीन ओटे साथ का दसमलो पर सार भी ग्याद कर सकते हैं, एक ओटे साथ के दसमलो पर सार को तीन से गुणा करतेजिए, ये आजएगा, चार ओटे साथ का एक ओटे साथ को चार से गुणा करतेजिए, ये वला आजएगा, पांच ओटे साथ का ग्याद करना तो एक उटे साथ को 5 से गुणा करते जी एंसर आज आएगा और इसी तरह से 6 उटे साथ का भी हम कल्कुलेट कर सकते हैं कि एक उटे साथ को 6 से गुणा करते जी यह वाला एंसर आज आज आएगा आपने इस तरह से गुणा करके दिखा देनी है मैं समय बचाने के लिए यहां पी और क्यों पूर्णांख है तथा क्यों बराबर जीरो नहीं है यहां पर देखिए हमें तीन ऐसान तावरती दसमलोग और सारवाड़े संख्यां दे रखिए हैं इन्हें पीबाई क्यों की रूप में लिखना है यह पिछली लक्षर में हम इस टाइप के उधार्ण भी कर चुके हैं और अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको निचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा देखिए वहां मैंने काफी डिटेल से और अच्छे तरीके से समझाय हुआ है तो यहां फर्स्ट पार्ट सोल करते हैं उन्हीं लाइनों पर यह हुआ है अब देखिए एक अंक क्या वड़ती है जब एक अंक क्या वड़ती है तो मैंने बताया था कि इसको दोन्नों तरह दस से गुणा करनी है यह दस अक्स ब्रावर 6,106 6,6,6 ची जा अब तीसरे स्टैप में क्या करना है पहले स्टैप में इस एक्स के ब्रावर मानना काना है दूसरे स्टैप में जितने उंक कि रीपीटिसम आगर एक प्रिपी रिपीट होताई दस से ुखुण से गुंड दो औंक रिपीट होती दस тебе तू आंक होती तो एक जारThere से दोन्नों तरव गुणा करने हैं अब देखिए इसको 10 एक्स लेप्ट साइड को दाश है एसे रखें राइट साइड को देखिए हम क्या लिखेंगे कि यह जो 6 दस्मिलों 6 6 6 जो आया है दस से गुणा करने के बाद जो संक्य है उसमें उपरवाली संक्या माइनस कर देजी तो यह आएगा 6.000 तो उपरवाली संक्या 10 प्लस 10 की रूप में लिखी जा सकते है तो 6 प्लस 0.666 जो आएसे लिखेंगे 10 एक्स ब्राबर 6 गोत चाही पड़ा रहन दे इसको एक्स लिख दे ये एक्स लेप्ट साइड मिले 10 एक्स माइनस नो एक्स सोरी 10 एक्स माइनस एक्स ब्राबर 6 है कि 10 एक्स माइनस एक एक्स कितना था रहे नो एक्स ब्राबर चाय और एक्स व्राबर त्शे और ठीन नो और इन तो टीए च्ख state associated 11 governor 30at यहां से एक्स ब्रावर दो उटे तो यहां से हम कह सकते एक्स किसको माना 0.6 वो तो 0.6 बार ब्रावर दो उटे तीन यह इंसर आज है अब देखिए आगे इसका सेकंड पार्ट है कि इसको मैं थोड़ा अलग कलर से कर देता हूं ताकि दोनों मिक्स अपना होजें यह 0.47 और शिरफ साथ की उपर बार द्यान रखें यह से भी हम एक्स के ब्रावर मानेंगे एक अंक रिपीट हो रहा है तो हम 10 से गुणा करेंगे दस एक्स ब्रावर यह आ जाएगा इसे तरह ठ्हुन के लिए 0.47, 77 and 7. 10 से गुणा करेंगे तो 4.77, 77 and 7 आ जाएगा अब तीसरे स्टेब में 10x ब्रावर, हम 10 से गूणा करनेक बाद का आया च्यार दसम्हं लो 700, 77, 77, 77, 77 and 21 नहीं आया यह इसको इसиваемे से एक्स म्माइनस करेंगे दसम्लों च्यार साथ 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 वह देखी यह तीन आएगा और यह च्यार आगे तो जीरो ही दसम्लों के बाद जीरो का कोई ज्यादा में तब नहीं है यहां से च्यार दसम्लों तीन उठाएंगे पलस यह उड़ा जीरो दसम्लों च्यार साथ साथ एंड सो ग थो यहां से दस एक्स बराबर च्यार दसम्लों तीन पलस यह क्या था एक्सट करेंगे 10x-1.x4.3 और 9x4.3 और यहांसे x4.4.3 और यह भाथे दितारस वित इनौ यог यह इसलिए 0.47 बराबर 43 बाई 90 यह अंसर आया एक यह पी बाई क्यों करूप हो गया यह पी और के दुन्नों पूर्णांग इसी तरह से इसमें भी बाई क्यों करूप है दौर तीन दुन्नों पूर्णांग है अब इसमें थज़ड़ पार्ट देहीं कि यह अपरमेदिया 0.001 और तिनों डिजेट के उपर बार है तो इसे एक्स के ब्राबर मान लेते हैं या एक्स ब्राबर 0.001 001 और सो इसी तरह से कर लेते हैं अब देखें तीन अंक रिपीट होएं तो दोनों तरफ किस से गुणा करें हैं एक अजार से गुणा करें हैं एक अजार एक्स ब्राबर ये एक तसमलों 001 001 और सो इसी तरह से सलता रहेगा अब देखिए गुणा करने के बाद हमने क्या करना है कि जो गुणा करने के बाद जो संख्याई है उसमें से एक्स का जमान हो गटाएंगे तो यह आएगा एक बाक की आगे तो जीरो या नहीं सारी तो लेफ्ट एंड साइड में कोई प्रिवर्टत नहीं करेंगे राइट एंड साइड में एक पलस ही ओड़ा यासे एक जार एकश ब्रावर एक पलस एक्स एक्स लेफ्ट में यह सीनल नाहीं एकश ब्रावर 100 औरक्स ब्राभर जिरो जिरो एक बार ब्राबर एक वटे नो सो निरानों यह एंस्वर आगे पी बाई क्यू का रूप हो गया आप फॉर्थ क्यूस्टन देखिए यह भी थेल्ड क्यूस्टन की तरह से ही है 0.999 को पी बाई क्यू की रूप में वैक्त कीजिए पर क्या आप अपने उत्तर से आ अब देखिए पहले तो हम इसका उत्तर गयाद करतें फिर देखिए आस्तरीय जगित करता अभी एक नहीं करता तो इसका हल देखिए पहले तो माना एक ब्राबर जेरो दसमलो नो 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 अड़ सो न अब एक अग क्या विड़ती है तो 10 से गुणा करेंगे 10x बराबर 9.9999 अब इसमें से गठागे पुलस करके लिखेंगे तो 10x बराबर 9 पुलस 0.9999 and so on 10x बराबर 9 पुलस यह क्या बजाएगा x इस x को लेप्ट साइड में लेगी 10x माइनस x बराबर 9 10x माइनस x 9x बराबर 9 और यहां से x बराबर 9 बटे 9 और x बराबर आगया 1 अब देगे यहां पर यह इतने बड़ी संख्या है लास्ट तक नो नो चलती रही और उत्तर आये शिरफ एक तो हम दिखेंगे कि हाँ हम अपने उत्तर से आश्च्रिय सकीत हैं हाँ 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 यह उत्तर से आश्च्रिय चकीत है हाँ हो कैता है इसके शार्थ तक प्रवेविच्यार करना है तो यहां से देखिए कि अगर हम इस प्रविच्यार करें तो नो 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 अगर चलता रहे जीरो दस्मून नो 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 तो इसमें और एक में कोई अंतर नहीं रहेगा तो इस तरह से उत्तर जाशार्थ तक है तो हम लिखें यह है उत्तर जार्थ तक है क्योंकि क्योंकि जीरो दस्मून नो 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 सदा आग्ये तक चलता रहें तो जीरो दस्मून नो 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 तथा एक में कोई अंतर नहीं होगा अर्था दो नो समान होगे अब आगे परसन नो नो पांच एक वटे सत्रा के दस्मून नो परसार में अंकों के पुन्रावरती खंड में अंकों की अधिक्तम संख्या क्या हो सकती है अपने उत्तर की जांच के लिए भाजन किरिया किजिए तो यहाँ पर पहले तो में यह अंदाज़ा लगाना है कि एक वटे सत्रा का अगर हम दस्मून परसार लिखें तो जिरो दस्मून और इस तरह से कुछ पार्ट जो रिपीट होगा उस पार्ट में अंकों की संख्या कितनी होगी तो देखिए यहाँ कुछ एक संख्या है जैसे साथ है सत्रा है उनिस तेईस संतारईस उनसट एक सट्राण में आदी ऐसे संख्या है उट्टे साते इक उट्टे सत्रा एक उनिस एक उट्टे से एक उते सबस् ליτε है इसका अगर्मान निकाल के देखें अग्षण परसान ओर 2017 एक आघ उपेट हो तरह से एक उट्टे 17 में आए 63 इन 16 रिपीट होते है एस wes masuk ओक Dire कुछ है 19 में 19 से एकम 18 रिपीट होते हैं एक उटे 23 में 22 रिपीट होते हैं एक उटे 27 में 16 रिपीट होते हैं देखिए इसका मैं एक प्रिंट आउट भी लिया है नेट से तो यहां से हम देख सकते हैं कि एक उटे 7 का अगर दसमलों पर सार है तो इसमें 6 रिपीट हो रहे हैं एक उटे 17 में 16 अंक रिपीट हो रहे हैं एक उटे 19 में 18 अंक रिपीट हो रहे हैं एक उटे 23 में 22 अंक रिपीट हो रहे हैं इसी तरह से से एक कोई साइक्लिक नंबर से समंदित कोई कंसेप्ट जब हमारे नाइध क्लास के स्कॉप से बाहर है तो हम यहां पर सिद्धा लिख देंगे कि एक वटे 17 की दसमलव परशार में अंकों के पुन्रा विर्थी खंड में रंकों की अधिक्तम संख्या 17 माइनस से एक मराबर 16 हो सकती है अब अपने उत्तर के जांस के लिए भाजन किरिया किजिए अब आपने क्या करना एक को 17 से भाग करना जिससे मैं पहले भी आपको यह करके लिखा चुका हूं जब आप एक को 17 से भाग करेंगे तभी आएगा यहां पर जो भाग पर आएगा सिर्फ वही लिख रहा हूं है जिरो दसमलोल जिरो पांच आठ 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 दो तीन पांच दो पिर नो च्यार डबल वन शेवन शेवन शेट्स पोर शेवन तो देखिए बाग कि आप भाग तो करी सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है जब तक लास्ट में से एक ना आज है तब तक इसको चलाते रहना यही में देखिए इस चीज की क्या होगी पुन्रा विड़ती होगी इसमें एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौदा पुन्दर और शोड़ा अंख है ठीक और यह दसमलों पर सार कैसा है इसान्त आवरती इसको कई बार अन्नवसानी आवरती यह बोल देते हैं कि दुन्नों का अर्थ सेम ही है तो आपने अवाग पूरा करके दिखाना है परस्न नमर चाहे पी बाई क्यू के रूप में प्रमेर संख्याओं के अनेक उधारन लेजिए जहां पी और क्यू पुर्णाग है जिनका एक के तरीक कोई उबेनिस्ट कुन अन्कुन नहीं है और जिनका दसमलों पर सार सांथ है क्या आप यह नमान लगा सकते हैं कि क्यू को कौन सा गुण अवस्य संतोस्ट करना चाहिए तो देखिए यहां पर हम पहले तो कुछ से गुदान लेते हैं फिर क्यों पेविचार करेंगे जैसे एक वटे-चार है एक वटे-चार का दसमलों पर सार जीरो दसमलों दो पांच सांथ दसमलों पर सार वड़े हमने ले नहीं लेंए कि इस के लाव फर्स्ट क्युस्टन से में उठा लेता हूं कि जैसे 37 वटे स्वए 9 वटे 25 क्योंकि एक के लाव कोई इनका उबेनिस्ट गुड़न फिलर नहीं होना चाहिए तो यह आ जाता है 0 दसन लो तीन छे और इसी तरह से हम कोई और ले लेते हैं 7 वटे 16 ले लेते हैं यह आएगा 0 दसन लो 4 3 7 5 और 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 भी कोई एक्जामपल 336 वटे 400 है इसका हमने कैलकुलेट किया था 0 दसन लो तो पांस और एक कोई और उठा लेते हैं जैसे 338 भी हमने फर्स्ट उसमें किया था 338 तो यह हो गया च्यार दसन लो एक दो पांस तो ऐसे हमने इसी चैप्टर में से ले लोगा कहें से भी सांद दसमलों पर सार वाले ऐसी संग प्रमे संखें लेनी हैं जिसमें प्योर क्यों का एक के अलाव कोई उपे निश्ट गुननखंड और ना हो अब क्यों की प्रोपर्टी पर विच्यार करना है तो देखिए यहां पर च्यार के अब आज़े गुननखंड है च्यार के अब आज़े गुननखंड करेंगे तो दो गुणा दो अर्था दो पावर दो यहां 25 के अब आज़े गुननखंड है पांच गुणा पांच यानि 5 पावर 2 या 16 के यह बाद जे गुणान खंट 2 दूनी 4 दूनी 8 दूनी 6 यानि 2 पावर 4 और यां 600 के यह बाद जे गुणान खंट 400 के अगर हम आए बाद जे गुणान खंट करें तो 2200, 2200, 2200, 2200 और 5, 2500 तो या या 2 की पावर 1, 2, 3, 4 और 5 की पावर 2 और 8 के यह बाद जे गुणान खंट 2400, 2200, 2200, 2200, 2200, 2200, 2200, 2300 तो या देखिए कि जितनी भी आप ऐसी प्रमे संख्या लोगी दिन का दस्मेलों पर सार शांत है और पी और क्यू का जो उबेनिस्ट गुणान खंट सिरफ एक है एक के लाव कोई नहीं है तो ऐसी संख्या के हर के जब ऐवाजे गुणान खंट बनाएंगे तो उनके ऐवाजे गुणान खंटों में या तो संख्या दो होगी या पांच होगी या फिर दो और पांच दोनन होगी इसके अलावा अगर और कोई ऐवाजे संख्या इसके अब आजब नन्खंड में आगी तो उसका दस्मेंदों परसार शानते नहीं होगा तो यहां हम कह सकते हैं कि इन संख्याओं में क्योग को 2 की पावर N गुणा 5 की पावर M के रूप में लिखा जा सकता है जहां N और M पूर्ण संख्याओं है यह N और M की वैले 0, 1, 2, 3, 4 कुछ भी हो सकती है या इसको सिंपल वासा में आप लिखना चाहिए उन इन संख्याओं के क्योग के ए भाजेगुणान घंडों में केवल संख्या 2 या 5 य दौनों ही आ सकती है इशक लावा उन्यों कोई ए भाजे संख्या इनके ए भाजेगुणान घंडों में अब पिर अब सेवन्त कि उस रहा है एसी तीन संख्हेग लिखessä जिनका दस्मीलो doubt पर सार एन्नमसानी और अझा विरती है अरतात ऐसान कैंप और अनमवरती रहा उन्यास में ऊह पर आ वरत 1-2 न हिर रिपीट भी नहीं हो रहा ही एसा लिखना हैं तो ऐसी संख्या है कि और अदारण में सब्से पहला हम ले लेते हैं जीरो दसंदो गौण ढौन किने जिरो एक जीरो लगा दी फिर दो लगा दी थीन लगा दी फिर च्यार उनाती और फिर डैस डैस करके च्थोड़को तो कि कभी भी कभी भी रिपीट भी नहीं हो एक पांस ट्रिपल जिरो!!, एक पांस एक दो तीन, च्यार जिरोNa करको सोड़ाईote इसी तरह से तीसरा भी आप दे सकते हो यह भी एक दस्मलो एक जिरो एक जिरो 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 एक जिरो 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 एक जिरो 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 एक और इसी तरह से चोड़ते हैं तो इस तरह से हमें तीन ऐसी संखें लिख सकते हैं जिनका दस्मलो परशार कैसा हो अनलवस कि जिनका दस्मिलों परशार क्या हो असांत ना विड़ती हो अनुवसाने ना विड़ती हो वह परमे होती है परमे का सिर्फ दोई टाइप का दस्मिलों परशार होता है असांत और दूसरा असांत आ विड़ती इसके लाव आप गुरग मुल्दो गुरग मुल्टीन पाई आदी भी इसके उधार्ण दे सकते हैं तो आप पर में संख्याओं के असंख्या उधार्ण है अपर्श नमर नो लास्ट किस्टन इसक्सराइज का इसमें मैं पांच संख्याओं दे रखी है और यह बताना है कि कौन-कौन से संख्याओं पर में और कौन-कौन सी संख्याओं आप पर में है तो सबसे पहले हम फर्स्ट पार्ट में दीवी संख्याओं की बात करते हैं यह है वरख मूल तईस कि यह मुम्यूट्पा यहां वरख मूल तईस जो है कि वह एक एपरमेसंख्या है के एपरमे संख्या क्यों है क्योंकि यह जिए हैवाद्जे-संख्या का बर्दा दूसरा देहिए वरगमूल 225 किसका वरगमूल रोता है 15 का वरगमूल 235 के वैल्यू कितने होती है 15 जो क्या है परिमेशन क्या है और तीसरा जीरो दस्मलो तीन साथ नोट्स है देखिए सांध दस्मलो तो यह क्या है प्रमे संख्या है यह एक प्रमे संख्या है क्योंकि दस्मलो परशार शांत है क्योंकि दस्मलो परशार शांत है आगे फूर्थ पार्ट देखिए तो यह चीज रिपीट ओते गा रहे है तो यह भी क्या है एक प्रमे संख्या है कि क्यों है क्योंकि कि दसम्लव परशार असांत आवर्थी है या अन्नव सान्य आवर्थी है मैंने आपको बताया था कि प्रमेर संख्याओं का दसम्लव परशार दो ही परकार का होता है होता है या असांत आवर्थी और होगोवें ऐस का अलीज परकार देख एक दसम्लोव एक आसांत ना वाधिया तो ये एक प्रिमेशन एपर्मेशंग है यह है कि ए प्रिमेसिंग है क्योंकि इन तसम्लों परसार असांत अनावर्टी है कि ए अँछ ऑओष़ शो कि ए अँछ़ प्रणावर्टी।